वाव। ये देखके लग रहा है कि ये बाहरी दुनिया का कोई चीज हो। अपने वेनॉम नाम का हॉल्यूर्मोभी ज़रूर देखा होगा। ये चीज दिखने में बिलकुल बैसा ही लग रहा है। मज़े की बात यह है कि इस चीज़ का मूवमेंट भी लगबग बैसा ही दिखाई दे रहा है जैसा कि मूवे में दिखाया गया था इसको लोहे के उपर डालने से देखिए आपने आप ही कितना सुंदर स्पाइक्स बना रहा है फेरो फ्लूइड एक ऐसा केमिकल है जिसके अंदर हमें इन दोनों का प्रोपार्टीज देखने को मिलता है नौर्माल यह एक लिकुइड के जासा ही बरताब करता है लेकिन जब भी इसके नजदिक कोई मैगनेट लाया जाता है मैगनेटिक फिल्ड के प्रेजेंस में एक मेटल के जैसा बरताब करता है आपको जानके और भी तजब होगा कि एक केमिकल दुनिया के किसी भी जगा पे नैचरली नहीं मिलता यानि कि इसको इंसानों दोरा ही बनाया गया है और इसके इंवेंशन के पीछे का स्टोरी भी काफी इंटरिस्टिंग है जब राश्या और अमेरिका के बिच कॉम्पिटिशन चल रहा था कि कौन सबसे पहले रॉकेट को स्पेस में भेजेगा तब दोनों के सामने यह चैलेंज आ रहा था कि कैसे रॉकेट फ्यूल को रॉकेट इंजिन तक पहुचाया जाए क्योंकि स्पेस में जिलो ग्राविटी में पहुच था ही, फ्यूल टैंक में फ्यूल तैरने लगेगा और फ्यूल टैंक में कोई भी प्रेशार बिल्डब ना होने के कारण से फ्यूल इंजिन तक नहीं पहुच सकता इस प्रॉब्लेम को सॉल्ब करने के लिए नासा के साइन्टिस्ट स्टीव पैपल ने सोचा कि अगर किसी भी तरीके से फ्यूल में मैगनेटिक प्रोपर्टिज एट किया जा सके तो मैगनेट की मदब से फ्यूल के कॉंट्रोल किया जा सकता है यही सोच के यह 1963 में पैपल ने इन्वेंट किया था फेरो फ्लूइट का जो कि मेंली फेरो मैंगनेटिक नैनो पार्टिकल्स एन और्गेनिक सॉल्वेंट से बना हो रहा था है आज मेरे पास है बिल्गूल ऐसा ही एक फेरो मैंगनेटिक कैमिकल आयरो उकषाइड जो कि मैंगनेटिक फिल में अल्मस्ट फेरो फ्लूइड जैसा ही बर्ताब करता है मैं इस वीडियो को दो पार्ट में बनाने वाला हो जहाँ पहिं आज की इस वीडियो में हम एक्स्प्लोर करने वाला है iron oxide के magnetic properties को एन इसके नेक्स्ट वीडियो में इसी आयरोन ओक्साइड के मदद से फेरोफ्लूइड बनाने वाल है इसलिए वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है तो वीडियो को बिना स्किप किये हुए अन तक जरूर देखना है I live inside my own world of make-believe Kids screaming in the cradles profanities I see the world through ice covered in ink and bleach Cross out the ones who heard my cries and watched me weep I love everything, fire spreading all around my room My words so bright, it's hard to breathe, but that's alright Hush Take my eyes open to forced reality Why can't you just let me eat my weight in glee I live inside my own world of make-believe Kids screaming in the cradles profanities Some days I feel skinnier than all the other days Sometimes I can't tell if my body belongs to me I love everything, fire spreading all around my room My words so bright, it's hard to breathe, but that's alright Hush I live inside my own world of make-believe Kids screaming in the cradles profanities I see the world through ice covered in ink and bleach Cross out the ones who heard my cries and watched me weep I love everything, fire spreading all around my room My words so bright, it's hard to breathe, but that's alright Hush Take my eyes open to forced reality Why can't you just let me eat my weight in glee I live inside my own world of make-believe Kids screaming in the cradles profanities Some days I feel skinnier than all the other days Sometimes I can't tell if my body belongs to me I love everything, fire I love ion oxide magnetic nature, you'll get a lot of fun If you'll get a lot of fun, then you'll get a like and share And you'll get more of my own iron oxide And you'll have a lot of iron oxide So you'll have a comment on it, it's all about me I want to make this kind of experiment If you want to make this kind of experiment, you'll get a lot of iron oxide If you want to make this kind of iron oxide, you'll have a link in the description of this video अब चाहिए तो बहाद से भी खरीच सकते हैं एंड इसके नेक्स्ट वीडियो में मैं इस आयन उक्साइट के मदब से बनाने वाला हूँ फेरो फ्लुइड इसलिए अभी तक आपने अगर चैनल को सब्स्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्स्राइब करके नोटिफिकेशन बटन को अन जरू कर लेना तकि जब भी मैं इसका नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके मिलते हैं इसके नेक्स्ट वीडियो में तिल देन गुट्बाई